नमस्ते, मैं हूँ रूमा। आप सभी का स्वागत है Easy stitching Idea में। आज मैं दिखाऊंगी स्कार्फ मास्क बनाना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे channel को लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए। अगर किसी ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
स्कार्फ मास्क बनाने के लिए मैं कॉटन का दुपट्टा यूज़ करूंगी। एक दुपट्टे से आप दो मास्क बना सकते हैं। तो चलिए कैसे बनाना है मैं दिखाती हूँ। दुपट्टे को फोल्ड करूंगी और इसका मिडिल निकाल के मिडिल से इसको काट के दोनों हिस्से में अलग कर लूँगी। देखिए दोनों हिस्से में मैं इसको काट चुकी हूँ। अभी एक हिस्सा लूँगी और उसी से फेस मास्क बना के मैं दिखाऊंगी। ये इसका चौड़ाई मैं ली हूँ 15 इंच, तो यही हिसाब से इसको फोल्ड करी हूँ और बाकी जितना कपड़ा है इसको यहाँ से काट के निकाल लूँगी। देखिए मैं 15 इंच के हिसाब से पूरे हिस्से को फोल्ड कर चुकी हूँ। अभी साइड से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको काट लेती हूँ। जो एक्स्ट्रा कपड़ा था साइड में उसको काट के मैं निकाल चुकी हूँ। अभी इसी कपड़े से पीसेस निकालना है, तो चलिए मैं पहले उसको कर लेती हूँ। लंबाई लूँगी 8 इंच, चौड़ाई लूँगी 10 इंच। सभी पॉइंट को जोड़ लेती हूँ और काट के निकाल लेती हूँ। देखिए ये पीस मैं काट के निकाल चुकी हूँ। अभी इसको साइड में रख लेती हूँ और दो पट्टी काटूंगी। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। पट्टी बनाने के लिए मैं दो पीस काट के निकालूंगी, तो उसके लिए इसका चौड़ाई का माप लूँगी 3 इंच और लंबाई का माप लूँगी 14 इंच। तो चलिए अभी इसको मैं काट के निकाल लेती हूँ। देखिए एक बड़ा पट्टी और दो छोटा पट्टी मैं काट के निकाली हूँ। अभी इसको साइड में हटा लेती हूँ। कैसे माप लेना है मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए जो बड़ा पीस मैं काट के निकाली थी उसकी मिडिल पोजीशन मैं निकाल लूँगी इस तरीके से, और एक फोल्ड करूँगी और इसका मिडिल मैं निकाल लूँगी। तो यहाँ पे एक निशान मैं लगा लेती हूँ। देखिए मिडिल में जो निशान मैं लगाई हूँ यहाँ से अंदर की तरफ 2.5 इंच पे एक निशान मैं लगाऊंगी और इसके नीचे की तरफ 1.5 इंच पे एक निशान लगाऊंगी। एक बॉक्स बना के इसको जोड़ लेती हूँ। अभी यही हिस्से को काट के निकाल लूँगी। देखिए सभी पीस मैं काट के निकाल चुकी हूँ। अभी कैसे सिलना है तो चलिए मैं दिखाती हूँ। तो चलिए पहले ये दोनों पट्टी को सिल लेती हूँ। देखिए पट्टी को लूँगी, इस तरीके से फोल्ड करूँगी, फिर और एक फोल्ड करूँगी, फिर और एक फोल्ड कर लूँगी, तो सिल लूँगी। तो चलिए मैं सिल के दिखाती हूँ।
देखिए एक पट्टी मैं सिल चुकी हूँ, दूसरा पट्टी इसी तरीके से मैं सिल लेती हूँ। देखिए दोनों पट्टियाँ मैं सिल चुकी हूँ। अभी मेन फैब्रिक को लूँगी और कटे हुए हिस्से के नीचे ये जो पट्टी मैं काट के रखी थी इसको रखूँगी। देखिए इसके सीधा तरफ मैंने पट्टी को रखा है और इसके नीचे ही मैं ये डोरी रख लूँगी और यहाँ पे पिन से इसको लगा लूँगी और एक पट्टी लगाऊंगी इस तरफ। अभी इसके चारों साइड से इसको सिल लूँगी। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। देखिए मैं इसको सिल चुकी हूँ। अभी अंदर की तरफ थोड़ा-थोड़ा कपड़ा रख के इसको काट के निकाल लेती हूँ। अभी कोने की तरफ छोटा-छोटा कट लगाऊंगी और इसको पलट लूँगी। देखिए मैं कट लगा चुकी हूँ। अभी इसको पलट लेती हूँ। इसको पलटने के बाद पट्टी के साइड के हिस्से को इस तरीके से फोल्ड करके मैं सील लेती हूँ। फिर इसके ऊपर एक चाप सिलाई मैं लगा लूँगी। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। देखिए इसके ऊपर चाप सिलाई लगा के मैं इसको तैयार कर चुकी हूँ। अभी इसका साइड का खुला हुआ है, सिल लेती हूँ। तो चलिए मैं दिखाती हूँ।
देखिए स्कार्फ मास्क सिल के मैं इसको तैयार कर चुकी हूँ। अभी मैं पहन के आप लोगों को दिखाती हूँ।